हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास, Study Smart में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे one word substitution से पार्ट 9। पार्ट 9 से पहले जो पार्ट 8 तक के वीडियोस हैं वो अगर आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पे कॉर्नर में मैं लिंक दे रहा हूँ प्लेलिस्ट का, वहाँ से जा कर के आप देख सकते हैं। आपको बता दूँ यहाँ पे आपको 50 से अधिक जो वोकेबलरी है वो देखने को मिलती है। 20-30 क्वेश्चन तो आपको यहाँ पे जो one word substitution के डायरेक्ट क्वेश्चन और आंसर है वो होते हैं। उसके अलावा जो ऑप्शंस में वर्ड होते हैं उनके मतलब मैं आपको बताता हूँ, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये पार्ट होता है आपके लिए। तो आपको अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो आप Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं हमारा, वहाँ पे इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। इसके साथ साथ आप हमारी वेबसाइट से भी जा करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ को। आपने अगर हमको फेसबुक, इंस्टाग्राम और Twitter पर फॉलो नहीं किया है तो फॉलो करना ना भूलें। यहाँ पे मैं आप शुरू करता हूँ आज का वीडियो। जो पिछले वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, to be known for a bad act, कि जो अपने ख़राब जो काम होते हैं उनकी वजह से जो बहुत ज़्यादा फेमस होता है उसको क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं नोटोरियस। सी वाला जो ऑप्शन है वो उसका सही है। ओके, नोटोरियस पर्सन कहा जाता है, मतलब बहुत ही ज़्यादा खुराफाती व्यक्ति। ओके, आज का पहला वर्ड है code of diplomatic etiquette and precedence. मतलब इस तरह का कोड कोई डिप्लोमेटिक अगर कोई हो कुछ हो रहा है इस तरह से डिप्लोमेटिक एक्टिविटी हो रही है तो उसमें कौन सा काम होना है कौन सा काम नहीं होना है, ये सारी चीज़ें मतलब उसमें क्या एटिकेट और प्रेसिडेंस फॉलो होंगी, उस सब का जो ध्यान रखा जाता है वो क्या कहलाता है, तो उसको कहा जाता है प्रोटोकॉल। ओके, हम देखते हैं, कहते हैं प्रोटोकॉल का फॉलन पालन किया, प्रोटोकॉल को फॉलो नहीं किया, ऐसी चीज़ें निकल के आती हैं। ओके, जैसे कोई अगर राष्ट्राध्यक्ष आते हैं तो उनको कौन रिसीव करेगा भारत की तरफ से, उनको कौन आगे ले जाएगा, कौन मिलवाएगा, ये सारी चीज़ें जो होती हैं प्रोटोकॉल के अंतर्गत आती हैं। ओके, इसमें स्टेटमेंटशिप का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है राजनीतिज्ञता आप कह सकते हैं, मतलब जो एक स्टेटमेंट मैन की तरह जो काम करे, मतलब बहुत ज़्यादा वाकपटु हो, जो बातों को अच्छे से अपनी तरीके से एक्सप्रेस कर सके, कोई भी समस्या का समाधान करने में जो सक्षम हो राजनीतिक तौर पे, तो उसको स्टेटमेंटशिप कहा जाएगा। डिप्लोमेसी का मतलब आप समझते हैं, डिप्लोमेसी का मतलब क्या होता है, कूटनीति आप कह सकते हैं। ओके, मतलब दो देशों दो राज्यों इस तरह के बीच में जो भी संबंध होते हैं वो डिप्लोमेटिक रिलेशन कहे जाते हैं। इसी तरह आपको हायरार्की का मतलब तो पता ही होगा। हायरार्की आप कह सकते हैं कोई अनुक्रम हो, मतलब कौन सी चीज़ पहले आएगी उसके बाद कौन सी चीज़ आएगी, वो आपका हायरार्की कहलाता है। अगला वर्ड है to renounce a high position of authority और कंट्रोल। मतलब कोई आपके पास हाई अथॉरिटी या कंट्रोल है, आप उस पोजीशन को या उस पद को त्याग देते हैं, इस्तीफा दे दें। रिनाउंस करने का मतलब छोड़ देना।
तो ऐसे करने को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है एब्डिकेट करना। ओके, डी वाला जो ऑप्शन है ये इसका करेक्ट है। जैसे आप कहीं के राजा हों, आप अपना पद छोड़ दें, ओके, राजशाही अपनी छोड़ दें, तो आपने एब्डिकेट कर दिया। ओके, या फिर आप कहीं हाई पोजीशन पे हैं, आप उससे त्यागपत्र दे दें तो एब्डिकेट कर दिया आप अपनी पोजीशन को। ओके, एबंडन का मतलब सीधे सीधे होता है क्या? कुछ भी छोड़ देना। ओके, उसको कहा जाता है छोड़ देना। ओके, एब्डिकेट करने, एबंडन का मतलब होता है छोड़ देना। यहाँ पे कुछ स्पेशल बात हो रही है कि मतलब किसी हाई अथॉरिटी या कंट्रोल को छोड़ देना तो एब्डिकेट कहलाता है। एबडक्ट का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है किडनैप करना, मतलब कि किसी का अपहरण करना। ओके, इसी से वर्ड बनता है एबडक्शन वगैरह। ओके, अबाउट का मतलब आपको पता ही है। अगला वर्ड है not to be moved by entreaty, मतलब बहुत ही ज़्यादा अनुनय विनय करने के बाद भी जिसको मूव ना किया जा सके या कह सकते हैं जिसको मनाया ना जा सके। ओके, तो ऐसा जो पर्सन है, मतलब आप उसके सामने कितनी भी विनती करिए लेकिन जो उसका मन है वो चेंज नहीं होता, या फिर जो उसने सोच रखा है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, तो ऐसे पर्सन के लिए वर्ड यूज़ होता है क्या? इनएक्सोरेबल। डी वाला जो ऑप्शन है ये इसका करेक्ट है। ओके, रिगरस का मतलब क्या होता है? कोई भी चीज़ बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं रिगरस का। कह सकते हैं जैसे रिगरस रूल फॉलो किए जा रहे हैं इस समय, मतलब कि उसमें कोई भी ढील नहीं बरती जा रही है। नेग्लिजेंट का मतलब क्या होता है? आप कह सकते हैं लापरवाह। ओके, कोई भी अगर नेग्लिजेंट है तो आप कहेंगे वो क्या है? लापरवाह है। ओके, मतलब वो अपनी जो ड्यूटी है वो सही से नहीं निभा रहा है। डेस्पोटिक का मतलब आपको पता ही है, इसका मतलब क्या होता है? तानाशाह, मतलब कोई व्यक्ति है जो दूसरे या किसी देश के ऊपर इस तरीके से कायम है कि बहुत ज़्यादा क्रूअल तरीके से शासन कर रहा है तो डेस्पोटिक कहलाएगा। ओके, अगला वर्ड है a person who writes decoratively, मतलब कोई व्यक्ति जो बहुत ही सुंदर तरीके से लिखता हो तो उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है कैलीग्राफर। आप देखते हो कैलीग्राफर हायर किए जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनको लिखने के लिए, जैसे हमारा संविधान भी जब लिखा गया था तो हाथ से लिखा गया था, तो उसके लिए कैलीग्राफर को हायर किया गया था जो संविधान को पूरा तैयार किया था जिन्होंने। ओके, तो कैलीग्राफर का मतलब जो बहुत ही सुंदर राइटिंग में बहुत ही सुंदर तरीके से लिखते हैं वो कैलीग्राफर कहलाते हैं। ओके, कोलियर का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि जो कोल माइन जो होती हैं, कोयला की खदान होती हैं, आप कह सकते हैं जो खनिक होते हैं उनमें काम करने वाले, ओके, कोयले की खदान में उनको कोलियर कहा जाता है। कार्टोग्राफर का मतलब क्या होता है? कार्टोग्राफर का मतलब होता है जो मैप तैयार करता है या मैप बनाने वाला जो होता है उसको कहा जाता है कार्टोग्राफर। ओके, बनाने वाला जो होगा कार्टोग्राफर होगा। कोरियोग्राफर का मतलब आप समझते ही होंगे, कोरियोग्राफर का मतलब जो डांस के स्टेप्स होता है, जो उनको ऑर्गेनाइज करता है उसको कोरियोग्राफर कहा जाता है। ओके, अगला वर्ड है an object of position serving as a sample, मतलब कोई ऑब्जेक्ट हो या कोई पोजीशन हो जिसको सिर्फ सैंपल के तौर पे सर्व किया गया, मतलब पूरी तरीके से नहीं दिया गया, आपको सिर्फ एक सैंपल दिया गया है ताकि आप उसको देखें। जैसे अगर कोई ऑब्जेक्ट है, कोई खाने पीने की चीज़ है, तो आपको एक छोटा सा उसका बाइट दिया गया है, या फिर अगर कोई पुस्तक है तो उसका एक आपको प्रति दी गई है ताकि आप उसको देखें, पढ़ें, टेस्ट करें, जिससे आपको पता चल सके कि उसमें कितना उसमें पोटेंशियल है या फिर वो कैसी है, स्वाद में कैसी है, पढ़ने में कैसी है, क्या गलतियाँ हैं, सब आपको पता चले, ताकि आप लोगों को आगे रिकमेंड कर सकें। तो इसको क्या कहते हैं, तो इसको कहा जाता है स्पेसिमेन। सी वाला जो ऑप्शन है ये इसका करेक्ट है। ओके, बुक्स वगैरह आप देखते होंगे जैसे जो टीचरों को मिलती हैं स्कूल्स वगैरह में, वो स्पेसिमेन कॉपी होती है। वो जो एडिटर्स होते हैं उन पुस्तकों के या फिर जो पब्लिकेशन होते हैं वो उनको फ्री में देते हैं ताकि वो समझ सकें इस पुस्तक में क्या लिखा है। अगर वो अच्छी होती है बुक तो आगे वो बच्चों को भी रिकमेंड करते हैं कि इस, इस बुक को लीजिए, इसमें अच्छी बातें लिखी हुई हैं, अच्छे तरीके से समझा जा सकता है। स्पेक्टर का मतलब क्या होता है? स्पेक्टर आप कह सकते हैं इसका मतलब होता है कोई घोस्ट हो, ओके, या फिर कोई ऐसी चीज़ हो जो डराने वाली चीज़ हो, ओके, जिससे डर लगे, ओके, तो डराने वाली कोई ऑब्जेक्ट हो तो वो क्या कहलाएगी, स्पेक्टर कहलाएगी। स्पेसिफिकेशन का मतलब समझते हैं किसी भी चीज़ के मतलब कोई भी अगर वस्तु है, मान लीजिए आपका मोबाइल है, तो हम कहते हैं उसका स्पेसिफिकेशन क्या है, मतलब उसमें क्या क्या चीज़ें लगी हुई हैं उसके बारे में एक पूरी डिटेल जो जानकारी होती है उसको स्पेसिफिकेशन कहा जाएगा। स्पेक्टिकल का मतलब क्या होता है कि दर्शन योग्य कोई या फिर देखने योग्य कोई नज़ारा हो तो उसको कहा जाता है स्पेक्टिकल। देखने योग्य कोई नज़ारा हो तो स्पेक्टिकल कहलाता है। Okay, something that causes death, मतलब कोई ऐसी चीज़ जिससे क्या हो, डेथ हो, जिसकी वजह से मृत्यु हो, वो क्या कहलाती है, तो उसको कहा जाता है फैटल। ओके, फैटल डिजीजेस होती हैं कुछ, जैसे हम कह सकते हैं कोरोना वायरस का एक फैटल डिजीज़, मतलब कि इससे मौत होने की संभावना होती है, जिससे मौत हो सकती है, तो वो कोई बीमारी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है जिससे मौत हो, तो वो क्या कहलाती है, फैटल कहलाती है। ओके, ब्रूटल का मतलब क्या होता है? ब्रूटल का मतलब होता है कुछ भी बहुत ही ज़्यादा क्रूअल हो, बहुत ही ज़्यादा कह सकते हैं एकदम नृशंस जिसको हम कहते हैं ना, इस तरीके से कोई चीज़ हो तो वो क्या कहलाएगी, ब्रूटल कहलाएगी। मतलब बहुत ही ज़्यादा उसमें बहुत ही ज़्यादा अमानवीयता शामिल हो, उसमें किसी भी तरह के इमोशन का इस्तेमाल ना किया गया हो, तो उसको कहा जाता है ब्रूटल। हॉरिबल का मतलब आप समझते हैं, मतलब डरावना कुछ भी हो तो वो क्या कहा जाता है, उसको हॉरिबल कहा जाता है। डेंजरस का मतलब क्या होता है? डेंजरस का मतलब कुछ भी खतरनाक हो। अब खतरनाक होने का मतलब क्या हो सकता है? खतरनाक अलग अलग चीज़ें हो सकती हैं अलग अलग लोगों के लिए। तो खतरनाक में जान जाने की संभावना होती भी, हो भी सकती, नहीं भी हो सकती है, डिपेंड करता है किसके लिए आप बात कर रहे हैं। तो फैटल क्या है? एकदम फिक्स है सबके लिए, अगर कहीं कुछ भी चीज़ फैटल है तो सबके लिए खतर, वो ऐसी चीज़ होगी जिससे डेथ हो सकती है।
अगला वर्ड है the practice of submitting a proposal to popular vote, मतलब कुछ ऐसी प्रैक्टिस करना जिससे आप अपना जो भी प्रपोजल है उसके लिए पॉपुलर वोट जुटाएं। मतलब आप कोई प्रपोजल अगर यहाँ पे सामने ला रहे हैं लोगों के सामने, तो आप अपनी तरफ से ला रहे हैं और आप चाहते हैं कि उस पर वोटिंग की जाए कि कितने लोग उसके पक्ष में हैं, कितने लोग उसके विपक्ष में हैं, मतलब लोगों का राय लिया जाए, तो उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है जनमत संग्रह कराना। ओके, तो इसका कौन सा ऑप्शन सही है? डी वाला, रेफरेंडम कहा जाता है इंग्लिश में उसको। रेफरेंडम का मतलब क्या होता है? जनमत संग्रह। ओके, मतलब हम जनता की राय लेते हैं किसी भी चीज़ के लिए कि उनको क्या चाहिए। जैसे भी हुआ था कुछ समय पहले ब्रिटेन वगैरह में हुआ था कि वहाँ के लोग ब्रिटेन के इंग्लैंड के साथ रहना चाहते हैं या फिर वो स्कॉट मतलब अलग देश अपना चाहते हैं, तो उसको लेकर के एक जनमत संग्रह हुआ था आयरलैंड के वगैरह के लोगों के लिए। तो वहाँ पे जैसे हुआ, लोगों की चॉइस पूछी लोग क्या चाहते हैं, किस देश के साथ रहना चाहते हैं वो, तो इस तरह का जो भी प्रोसेस होता है उसको रेफरेंडम कहा जाता है। ओके, बाकी के वर्ड इसमें आसान ही हैं, आपको पता होंगे। अगला वर्ड है a post with little work but high salary, मतलब कोई ऐसा ऐसी पोस्ट है जिसमें काम बहुत कम हो, बहुत कम काम हो या ना के बराबर काम हो, लेकिन उसकी जो सैलरी हो वो हाई हो। याद रखिएगा, एक पोस्ट ऐसी होती है जो कि बहुत ऊंची पोस्ट होती है लेकिन उसमें सैलरी नहीं होती, उसको ऑनरेरी पोस्ट कहा जाता है। ओके, अवैतनिक पोस्ट वो होती है, मतलब आपको पोस्ट तो अच्छी खासी मिलेगी कि आप कहीं एडवाइज़र हो गए या ऐसी चीज़ हो गए जो आप बताने लायक हों किसी भी विश्वविद्यालय में ऐसी चीज़ें, लेकिन वहाँ पे कोई भी सैलरी इन्वॉल्व नहीं होती, आपको कुछ वेतन नहीं दिया जाता उस पोस्ट के लिए। लेकिन ये पोस्ट ऐसी होती है जिसमें काम बहुत कम होता है। ओके, बहुत कम काम होता है लेकिन इसमें सैलरी काफ़ी ज़्यादा होती है। तो ऐसी पोस्ट क्या कहलाती है? तो इसको कहा जाता है सिनेक्योर। डी वाला जो ऑप्शन है ये इसका सही है। सिनेक्योर पोस्ट मतलब जिसमें बहुत कम काम या ना के बराबर काम हो लेकिन सैलरी पूरी हो, बहुत ज़्यादा सैलरी हो। एक वर्ड इसमें ए वाला क्या है? ओम्बड्समैन। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है हिंदी में लोकपाल कहते हैं। ओके, मतलब ऐसी संस्था जो कि शिकायतें सुनने और उसका निपटारा करने का काम करती है। जैसे आप किसी बैंक को लेकर के दुखी हैं, आपके बैंक ने आपके साथ चीट किया या कुछ भी ऐसी चीज़ें हुई, तो आप उसकी जो शिकायत है वो पहले बैंक में करेंगे, लेकिन बैंक भी अगर आपकी सुनवाई नहीं करता है तो आप बैंकिंग ओम्बड्समैन में जाएंगे, मतलब बैंकिंग लोकपाल में जाएंगे, वहाँ पे आपकी सुनवाई होगी। ओके, ट्रस्टी का मतलब आप समझते हैं, डायरेक्टर भी आपको पता ही है। अगला वर्ड है टू स्ट्रगल हेल्पलेसली, मतलब इस तरीके से स्ट्रगल करना कि आपको कहीं से हेल्प ना मिले, ना तो आपकी कोई हेल्प कर पा रहा हो, इस तरीके से संघर्ष करते रहना बिना किसी मदद के, उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है फ्लाउंडर। ओके, सी वाला जो ऑप्शन है इसका सही है। फ्लाउंडर का मतलब क्या होता है कि आपको मदद की ज़रूरत है लेकिन आप एकदम असहाय महसूस कर रहे हैं। ओके, तो उसको कहा जाता है फ्लाउंडर, असहाय महसूस करना। ऐसा भी हो सकता है फॉर एग्जांपल जैसे आपको बताऊँ, मतलब ज़रूरी नहीं कि आपके साथ बहुत कुछ ऐसा बुरा हुआ फिजिकली तभी आप ऐसा महसूस करें।
ऐसा भी हो सकता है जैसे आपको कहीं बोलने के लिए, स्पीच के लिए बुलाया गया हो, कोई बहुत बड़ा फंक्शन हो और आपके जो स्पीच के पेजेस हैं वही आपसे मिस हो गए हों, या फिर आप घर से कुछ और स्पीच के पेजेस लेकर के चले आए हों और आपने वो पेजेस घर पे ही छोड़ दिए हों। तो जब आप वहाँ पे खड़े होंगे, अपनी जेब से पेज निकालेंगे, देखेंगे तो मैं कुछ और ही लेके आया या फिर जो पेजेस थे वो मिसिंग हैं, तो आप क्या होंगे, एक तरीके से फ्लाउंडर हो जाएंगे, मतलब आप एकदम असहाय महसूस करेंगे। उस स्थिति में कोई आपकी मदद नहीं कर सकता है। आप अपने पेज घर पे भूल गए, आप इधर उधर केवल देखेंगे, तो होता है फ्लाउंडर। फिंगर का मतलब आपको पता ही है। फंबल का मतलब क्या होता है कि कोई गलती करना, मतलब हाथों से कुछ ऐसा काम करना जो कि जिससे गलती हो जाए, उसको कहा जाता है फंबल। ओके, फाउंडर और फिंगर तो आपको पता ही होगा। अगला वर्ड है feeling inside you which tells you what is right and what is wrong. मतलब जो आपकी अंतरात्मा की आवाज़ होती है, हिंदी में मैं कहूँ, जिससे आपको पता चलता है कि क्या चीज़ गलत है और क्या चीज़ सही है। ओके, मतलब आप कुछ भी काम करें लेकिन आपको तो पता रहता ही है कि ये काम करना सही होता है या ये फिर एक काम करना गलत होता है। उसको क्या कहते हैं? उसको फियर कहते हैं क्या? नहीं, वो तो डर होता है। क्लेवरनेस का मतलब क्या होता है? चालाकी। कॉन्शियसनेस का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है चेतना, मतलब आप सचेत हैं किसी भी चीज़ को लेकर के, आपके आसपास क्या हो रहा है उसको लेकर के आप एकदम सचेत हैं, या फिर आपके अंदर चेतना है, आप ऐसे नहीं बेहोशी में हैं। ओके, तो उसको कहते हैं कॉन्शियसनेस। आपके आसपास क्या हो रहा है, आपके साथ क्या हो रहा है, उसको लेकर के आपको सारी चीज़ें पता हैं। इसका कौन सा ऑप्शन सही है? डी वाला। कॉन्शियंस बोलते हैं। कॉन्शियंस का मतलब क्या होता है? विवेक आप कह सकते हैं, मतलब आप या विवेक कह सकते हैं, जमीर कह सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं कि आपको ये पता होता है, ये कॉन्शियस, कॉन्शियंस कहते हैं आपका, आपके कॉन्शियंस ने कैसे अलाउ किया, मतलब आपकी अंतरात्मा ने कैसे अलाउ किया ये काम करना। अगर कोई खराब, खराब काम होता है तो आपके, आपके लिए दूसरा व्यक्ति आपके सामने ऐसे ही बोलता है कि आपके कॉन्शियंस ने कैसे अलाउ किया, मतलब आप इतने भी ज़्यादा लापरवाह कैसे हो सकते हैं, आपका विवेक काम नहीं किया कि आपने ये गलत काम कर दिया। ओके, तो कॉन्शियंस कहलाता है। ध्यान रखिएगा सी और डी में बहुत थोड़ा सा अंतर आपको देखने को मिलता है। तो कॉन्शियसनेस का मतलब होता है चेतना, कॉन्शियस रहना कहते हैं आप, अगर आपको चोट लगी है तो आपको कॉन्शियस रहना चाहिए, मतलब सचेत रहना चाहिए, सोना नहीं चाहिए। ओके, अगला वर्ड है release of a prisoner from jail on certain terms and condition. किसी प्रिजनर को जेल से रिलीज़ करना किसी तय टर्म और कंडीशन पे कि आप बाहर तो जा सकते हैं लेकिन आप ये काम कर सकते हैं, ये नहीं कर सकते, यहाँ जा सकते हैं, यहाँ नहीं जा सकते। तो सर्टेन टर्म एंड कंडीशन पे किसी प्रिजनर को रिलीज़ करना होता है तो उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है परोल देना। डी वाला जो ऑप्शन है ये इसका करेक्ट है। ओके, परोल देने का मतलब कि उसकी सज़ा भी ख़त्म नहीं हुई है लेकिन सज़ा के बीच में उसको छुट्टी दी जा रही है कि वो जो बाहर जा सकता है जेल से। एक्विटल का मतलब आपको यहाँ पे पता होगा, एक्विटल का मतलब होता है दोष मुक्ति, मतलब किसी को अगर कोर्ट से दोष मुक्त कर दिया गया हो, ओके, तो उसको एक्विटल कहा जाता है। पार्डन का मतलब आपको पता ही होता है कि उसको क्षमा मिल गई, मतलब हमेशा के लिए वो क्षमा प्रार्थी हो गया, उसको क्षमा मिल गई, अब वो दोष मुक्त हो गया, अब आगे वो बढ़ सकता है। पार्ले का मतलब क्या होता है? पार्ले का मतलब होता है बातचीत करना, ओके, बात करना या आ, मतलब एक दूसरे से कन्वर्सेशन करना, तो बातचीत करना होता है पार्ले का मतलब। ओके, अगला वर्ड है पर्टेनिंग टू कैटल, मतलब जो कैटल से संबंधित हो, जो पशु होते हैं, चारे जिनको खिलाते हैं हम, दूध लिंक निकालते हैं, कैटल कहलाएंगे, तो उनसे जो संबंधित हो उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं बोवाइन। ओके, बी वाला जो ऑप्शन है ये इसका करेक्ट है। वर्मेनियस का मतलब क्या होता है? जो इंसेक्ट से रिलेटेड हो, रिलेटेड टू इंसेक्ट। जैसे पर्टेनिंग टू कैटल है तो पर्टेनिंग टू इंसेक्ट्स हो तो वो क्या कहलाएगा? कीड़े मकोड़े, वर्मेनियस होगा। फिर केनाइन का मतलब क्या होगा? पर्टेनिंग टू डॉग्स, जो कुत्तों से संबंधित हो। ओके, पर्टेनिंग टू डॉग्स। इसी तरह फेलाइन का मतलब क्या होगा? पर्टेनिंग टू कैट्स। ओके, याद रखिएगा, ये सारे पूछे जा सकते हैं, सबके मतलब आपको आने चाहिए। अगला वर्ड है theft of another person's writing और ideas and passing them off as one's own, मतलब किसी और की राइटिंग या आइडिया को चुरा करके उसको ऐसे पेश करना, प्रस्तुत करना जैसे वो आपका ही आइडिया हो, इसको क्या कहा जाता है? ये जो चोरी आपने करी है राइटिंग या आइडिया की, जैसे किसी ने कोई किताब लिखी हो, कोई कहानी लिखी हो, तो होता है, हम देखते हैं अक्सर ये खबरें आती हैं किसी मूवी की स्टोरी को लेकर के कि किसी राइटर ने डायरेक्टर के ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि उसने उसकी कहानी चुरा ली। तो ये जो कहानी चुराना हो गया या आइडिया चुराना हो गया, इसको क्या कहा जाता है? तो इसको कहते हैं प्लेजरिज्म। डी वाला जो ऑप्शन है इसका करेक्ट है। प्लेजरिज्म का मतलब चुराना, क्या चुराना? किसी की राइटिंग जो लिखा है उसने वो चुराना, किसी का आइडिया चुराना। और सिर्फ चुराना नहीं, उसको ऐसे पेश करना जैसे वो आपका ही, आपकी ही कहानी हो या फिर आपका ही आइडिया हो। बर्गलरी का मतलब आपको पता ही होगा, चोरी से होता है। पिलफरेज का मतलब क्या होता है? किसी कम मूल्य की वस्तु की चोरी। ओके, कम मूल्य के वस्तु की चोरी जो होती है उसको कहा जाता है क्या? पिलफरेज। ओके, पायरेसी का मतलब आपको पता ही है, मतलब कोई भी मूवी या फिर आपके सामने कोई भी राइटिंग हो उसको क्या करना, आप उसमें आप, आप अपनी तरह से नहीं दिखाते हैं। पायरेसी का मतलब क्या हो गया कि आप उसकी नकल उतार लेते हैं। ओके, नकल उतारना, नकल कर लेना और उसको मार्केट में ब्लैक में बेचते हैं, जैसे कि वो पब्लिशर की ओरिजिनल जो कॉपी है वही है। ओके, जैसे मूवीज़ वगैरह की पायरेसी होती है, पर जब मूवी आती है तो उसकी कहानी को रिकॉर्ड कर लिया जाता है किसी सिनेमा हॉल में जा कर के, फिर उसकी सीडी बना के बेचा जाता है। To look at someone in an angry और थ्रेटनिंग वे, किसी के सामने इस तरीके से देखना जैसे आप बहुत गुस्से में हैं और एकदम डराने वाली स्थिति में आप उसको देख रहे हैं, घूर रहे हैं, उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहा जाता है ग्लोवर करना। सी वाला जो ऑप्शन है इसका करेक्ट है। ग्लोवर करने का मतलब बहुत ही तीखी नज़र से किसी को घूरना। ओके, ग्राइंड का मतलब आपको पता ही है, ग्राइंड का मतलब क्या होता है? कुछ भी पीसना हो गया तो उसको कहा जाता है ग्राइंड। ओके, कुछ भी आ, मसलना हो गया, पीसना हो गया, उसको होता है ग्राइंड करना। ग्नैश का मतलब क्या होता है? ग्नैश का मतलब होता है दांत पीसना, आप कह सकते हैं। ओके, मतलब आप जब गुस्से में दांत पीसते हैं तो उसको कहा जाता है ग्नैश। ग्नॉ का मतलब क्या होता है? ग्नॉ का मतलब होता है कि जैसे जो छोटे बच्चे होते हैं, कोई भी, कोई, कोई भी व्यक्ति हो, जब अपने दांत से काटते हैं, दांत से काट करके छेद करना या फिर दांत से काट लेना, तो उसको कहा जाता है ग्नॉ। ओके, दांत से काटना।
The place where public government और हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स आर केप्ट, ऐसी जगह जहाँ पे पब्लिक के गवर्नमेंट या फिर जो हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स होते हैं उनको रखा जाता है, उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है आर्काइव्स। बी वाला जो ऑप्शन है ये इसका सही है। ओके, आर्काइव्स कहा जाता है। स्कलरी का मतलब क्या होता है? स्कलरी का मतलब होता है कि किचन के पीछे का एक छोटा सा हिस्सा, एक जगह होती है छोटी सी हिस्सा जहाँ पे बर्तन धुले जाते हैं, उसको कहा जाता है बर्तन मांजने के या बर्तन धुलने की जो जगह होती है उसको कहा जाता है स्कलरी। ओके, याद रखिए। कॉफर का मतलब क्या होता है? कॉफर का मतलब एक ऐसी संदूक से होता है जिसमें हीरे जवाहरात या कोई भी आप मतलब बहुत ही अच्छी मूल्य की वस्तु रखते हैं। एक देखते नहीं एकदम छोटी सी संदूक होती है, तो उसको कहा जाता है कॉफर। पेंट्री का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है जहाँ पे खाने वाली वस्तुएं रखी रहती हैं, जो कबर्ड होता है, जो रैक होती है जिसमें खाने वाली वस्तुएं रखी रहती हैं, उसको पेंट्री कहते हैं। अगला वर्ड है a person who has no money to pay off his debts, मतलब कोई ऐसा व्यक्ति जिसके पास अपना उधार चुकाने के या फिर जो उसके ऊपर लोन हो रखा है उसको चुकाने के पैसे नहीं है, उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कहते हैं इंसॉल्वेंट। ओके, इंसॉल्वेंट, सी वाला जो ऑप्शन है ये इसका करेक्ट है। पाउपर का मतलब क्या होता है? पाउपर का मतलब होता है पुअर से, कोई बहुत ही ज़्यादा गरीब व्यक्ति उसको पाउपर कहा जाता है। डेस्टिट्यूट मैंने आपको पिछले वीडियो में ही बताया था। डेस्टिट्यूट का मतलब ऐसा व्यक्ति जो बहुत ही ज़्यादा गरीब हो, जिसके पास ना रहने के लिए जगह हो, ना खाने के लिए खाना हो, ना पहनने के लिए कपड़ा हो, तो ऐसा व्यक्ति क्या कहलाता है? डेस्टिट्यूट, जिसके पास कुछ भी नहीं होता है, बहुत ही ज़्यादा जो गरीब हो वो डेस्टिट्यूट कहलाएगा। Speed of an object in one direction, किसी भी ऑब्जेक्ट की स्पीड एक ही डायरेक्शन में जो होती है उसको क्या कहते हैं? तो उसको वेलोसिटी कहते हैं। ओके, याद रखिएगा। वेलोड्रोम का मतलब क्या होता है? वेलोड्रोम का मतलब होता है एक साइकिल ट्रैक से होता है। ओके, मतलब जहाँ पे साइकिल चलाते हैं, एक ऐसे गोल सी जगह होती है जिसके ये जो ये जो जगह होती है बीच में ऐसे खाली होती है, इधर चढ़ाई होती है, तो इसके चारों तरफ ऐसे ट्रैक्स बने होते हैं जिसमें साइकिलें चलाते हैं, तो ये वेलोड्रोम कहलाएगा। टेम्पो का मतलब क्या होता है? टेम्पो का मतलब म्यूजिक से होता है कि जब आप म्यूजिक की जो स्पीड होती है वो बढ़ाते या कम करते हैं तो उसको टेम्पो कहा जाता है। पेस का मतलब क्या होता है? पेस का मतलब होता है कि जो चलने की जो स्पीड होती है आपके या दौड़ने की स्पीड होती है उसको पेस कहते हैं। अगला है word uttered impiously about God, मतलब भगवान के बारे में जो अशुद्ध या फिर इम्प्योर शब्द या फिर ऐसे शब्द जो एक्सेप्टेबल नहीं है, इस तरीके के शब्द अगर आप कहते हैं भगवान के बारे में, किसी के भगवान के बारे में, किसी धर्म के बारे में, तो उसको क्या कहा जाता है? तो ऐसा करना कहा जाता है ब्लास्फेमी। डी वाला जो ऑप्शन है याद रखिएगा, ब्लास्फेमी। बहुत बार ये वर्ड यूज़ होता है। ब्लास्फेमी का मतलब होता है कि आप उस धर्म के या फिर भगवान के बारे में बहुत ही ख़राब बातें कर रहे हैं, बहुत ही बुरी बातें कर रहे हैं। ओके, बहुत सारे देशों में ब्लास्फेमी क्या है? बैन है या फिर कह सकते हैं इलीगल है। अगर आप कहते हैं तो आपको सज़ा हो सकती है। फिलॉसफी का मतलब आप समझते होंगे, फिलॉसफी का मतलब दर्शन शास्त्र से होता है या फिर आपका जो विचार है। इमोरल का मतलब हो गया कि ऐसा व्यक्ति जिसको क्या सही है क्या गलत है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता या फिर उसको उसकी पहचान नहीं, वो इमोरल कहलाएगा। ओके, A test in which cells from diseased organ are removed and tested, मतलब ऐसा टेस्ट है जिसमें जो ऑर्गन आपका बीमार हो या फिर जिस ऑर्गन में कुछ परेशानी हो वहाँ से कुछ सेल्स ली जाएं और उसको रिमूव करके टेस्ट के लिए भेजा जाए, तो ऐसी जो प्रक्रिया होती है उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है बायोप्सी। सी वाला जो ऑप्शन है ये इसका करेक्ट है, ध्यान रखिएगा। बायोप्सी का मतलब होता है कि कोई मतलब जिंदा व्यक्ति है उससे लिविंग सेल्स निकाली गई हैं और फिर उसको टेस्ट किया जा रहा है कि उसमें कोई बीमारी ना हो, कोई कैंसर कारक सेल्स ना बन रही हो, जो भी हो उसके लिए टेस्ट के लिए भेजा जाएगा, तो बायोप्सी कहलाता है। ऑटोप्सी का मतलब क्या होता है? ऑटोप्सी का मतलब होता है कि जब कोई व्यक्ति मर जाता है तो उसका जो पोस्टमार्टम करते हैं कि उसके मरने की वजह क्या थी, ये सारी चीज़ें पता करने के लिए, तो उसको ऑटोप्सी कहा जाता है। एम्पुटेशन का मतलब क्या होता है? एम्पुटेशन का मतलब होता है कि जब आप शरीर के किसी हिस्से को काट के अलग कर देते हैं तो उसको क्या कहते हैं? एम्पुटेशन कहते हैं। ऑपरेशन का मतलब आप समझते ही होंगे। अगला वर्ड है one who compiles a dictionary, मतलब कोई ऐसा व्यक्ति जो डिक्शनरी को कंपाइल करता है, मतलब डिक्शनरी बनाता है, तो ऐसा व्यक्ति क्या कहलाता है? उसको कहा जाता है लेक्सिकोग्राफर। सी वाला जो ऑप्शन है ये इसका करेक्ट है। लेक्सिकोग्राफर मतलब डिक्शनरी को कंपाइल करने वाला या डिक्शनरी बनाने वाला व्यक्ति कहलाता है। जियोग्राफर आप समझते हैं। लेपिडिस्ट का मतलब क्या होता है? लेपिडिस्ट का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जो स्टोन वगैरह जो चीज़ें होती हैं उनको कट करता है, ओके, स्टोन कट करके उनसे अलग अलग चीज़ें बनाता है, उसको लेपिडिस्ट कहा जाता है, ओके, एक तरह से ये आर्टिस्ट होता है। लिंग्विस्टिक का मतलब आपको पता ही है कि जो लैंग्वेज की स्टडी करता है उसको लिंग्विस्ट कहा जाता है, ओके। अगला वर्ड है स्टेट ऑफ एंजाइटी और डिस्मे कॉजिंग मेंटल कन्फ्यूजन, मतलब इस तरह की स्टेट हो आपकी कि आपको कन्फ्यूज़न हो, बहुत ज़्यादा एंजाइटी हो या फिर बहुत ज़्यादा आपको दुख हो, इस तरह की कंडीशन हो, आप समझ नहीं पा रहे हैं आपकी कंडीशन क्या हो रखी है, तो ऐसे जो स्टेट होती है उसको क्या कहा जाता है? उसको कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं। कॉन्ट्रैक्शन का मतलब होता है किसी भी चीज़ का सिकुड़ना, मतलब कोई भी चीज़ अगर सिकुड़ रही है तो उसको कहा कहा जाएगा कॉन्ट्रैक्ट हो रही है, धीरे धीरे कम होती जा रही है। कंसंट्रेशन का मतलब आपको पता ही है, मतलब ध्यान लगाना किसी भी चीज़ के ऊपर। कॉन्स्टर्नेशन का मतलब क्या होता है? तो यही इसका सही वर्ड है। कॉन्स्टर्नेशन का मतलब होता है ऐसी स्थिति या ऐसी मेंटल कंडीशन जिसमें आपको कन्फ्यूजन हो रही हो, बहुत ज़्यादा एंजाइटी हो रही हो, बहुत ज़्यादा डिस्मे की फीलिंग हो रही हो, बहुत ज़्यादा ख़राब लग रहा हो, एंजाइटी हो रही हो, तो ये कॉन्स्टर्नेशन कहलाता है। कॉन्स्ट्रिक्शन का मतलब क्या होता है? कॉन्स्ट्रिक्शन का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा टाइटनेस आपको फील हो रही हो, ओके, बहुत ही ज़्यादा, या फिर टाइटनेस हो या फिर बहुत ज़्यादा नैरोनेस फील हो रही हो, तो उसको कहा जाता है कॉन्स्ट्रिक्शन, ओके। अगला वर्ड है a person who loves wealth and spend as little money as possible. ध्यान रखिए, कहा जा रहा है कि एक ऐसा व्यक्ति जो जिसको वेल्थ पसंद हो, हु लव्स वेल्थ, ओके, जिसको पैसा पसंद हो और वो बहुत कम, जितना कम हो सके उतना कम खर्च करता है उस पैसे को, तो उसको क्या कहा जाता है? तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं माइजर। ओके, ए वाला जो ऑप्शन है ये इसका करेक्ट है। माइजर का मतलब क्या होता है? कोई बहुत ही ज़्यादा कंजूस व्यक्ति होता है। कंजूस व्यक्ति का मतलब क्या हो गया कि कोई कंजूस व्यक्ति वो होता है जिसके पास पैसे की कमी नहीं होती है, लेकिन वो खर्च नहीं करना चाहता। ऐसा नहीं जिसके पास पैसा हो ही ना तो खर्च कहाँ से करेगा। स्क्रिम्प का मतलब भी कंजूस से ही होता है, लेकिन ये आप कह सकते हैं कि कोई इकोनॉमिकल है। ओके, मतलब बहुत ही ज़्यादा सूझबूझ के साथ पैसे खर्च कर रहा है या फिर जमा कर रहा है किसी खास उद्देश्य के लिए, इसलिए वो पैसे कम खर्च कर रहा है, तो वो स्क्रिम्प कहलाएगा। मनी ग्रैबर का मतलब ऐसा व्यक्ति जिसको पैसे की बहुत ज़्यादा चाहत है, उसका खर्च करने से कोई मतलब नहीं है कितना वो खर्च करता है कितना नहीं, लेकिन उसको पैसे की बहुत ज़्यादा चाहत है, जहाँ से चाहेगा वहाँ से पैसा ही बनाना चाहेगा। कर्मजन का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि कोई बहुत ज़्यादा बैड टेम्पर्ड व्यक्ति है। ओके, बहुत ही ज़्यादा बैड टेम्पर्ड है, मतलब वो हमेशा गुस्से में ही रहता है। तो कोई बूढ़ा व्यक्ति होगा तो उसको कहा जाता है बैड टेम्पर्ड व्यक्ति को कर्मजन। ओके, याद रखिएगा, डी वाला जो ऑप्शन है। अगला वर्ड है क्विबल। क्विबल का मतलब क्या होता है ये मैं आपको फिर से होमवर्क के तौर पे दे रहा हूँ, बताइएगा इसका कौन सा वाला ऑप्शन सही है। क्विबल का मतलब क्या होता है आपको पता है तो ठीक है, नहीं तो आप सर्च कर सकते हैं और बताइएगा इसका कौन सा वाला ऑप्शन सही है। तो आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो पहुंच सके। आप देख रहे हैं कि इसमें पचास से अधिक जो वोकेबलरी हैं आपको सीखने को मिली हैं, और आपको अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो आप Telegram Channel पे हमारे जाइए, वहाँ से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप हमारी वेबसाइट पे जाइए, वहाँ से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.